हाय दोस्तों, namaste kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे पालक पकोड़ा। सबसे पहले हम एक बाउल में बेसन लेते हैं। अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, अजवाइन डालेंगे। अब हम मिश्रण को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। इसी तरह से हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर यहाँ पर हमें बैटर बना लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बैटर बनाने से हमारे बैटर में गुठलियाँ नहीं होगी। पालक पकौड़े में अजवाइन का इस्तेमाल करने से हमारा डाइजेशन भी अच्छी तरह से हो जाएगा। ये देखिए, यहाँ पर हमें थोड़ा सा गाढ़ा बैटर बनाना है। हमारा बैटर बनाकर तैयार हो चुका है। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और उसमें तेल डालकर गरम कर लेंगे। हमारा तेल गरम हो चुका है, अब हम पकौड़े बना लेते हैं। अब हम पालक का एक पत्ता लेंगे और उसे बैटर में अच्छी तरह से डुबा लेंगे। यहाँ पर हमें पालक को थोड़ा सा डिप करके लेना है, यहाँ पर हमें उस पर ज़्यादा बैटर नहीं लगाना है। अब हम कढ़ाई में डालकर तल लेते हैं। इसी तरह से हम सारे पालक को बैटर में डुबोकर तल लेते हैं। पालक पर बैटर का पतला लेयर होने से हमारा पालक पकोड़ा क्रिस्पी हो जाएगा। यहाँ पर हमें पालक को हल्का सुनहरा रंग आने तक तल लेना है। हमारे पालक के पकोड़े तैयार हो चुके हैं, अब हम इसे निकाल लेते हैं। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं।
ये देखिए, यहाँ पर हम एक पकौड़े को तोड़कर देखते हैं। ये देखिए कितने क्रिस्पी और कुरकुरे हमारे पकौड़े हो चुके हैं। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आज हम बनाएँगे फलाहारी मिसल। सबसे पहले हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे। अब हम इसमें घी डालकर गरम कर लेते हैं। अब हम इसमें हरी मिर्च डालकर अच्छे से भून लेते हैं। अब हम लाल मिर्च डालकर धीमे आंच पर थोड़ा सा भून लेंगे। अब हम उबले हुए आलू को हाथों से तोड़कर कढ़ाई में डालेंगे। अब हम आलू को अच्छी तरह से हिला लेते हैं। अब हम दो कप पानी डालकर थोड़ा सा हिला लेते हैं। यहाँ पर हमें आलू को हिलाते हुए थोड़ा सा मैश करके लेना है। आलू को मैश करने से हमारे करी में थोड़ी सी कंसिस्टेंसी आ जाएगी। अब हम मूंगफली के दाने की पाउडर डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम करी को धीमे आंच पर 10 मिनट के लिए पका लेंगे। अगर आप उपवास में जीरा खाते हैं तो हरी मिर्च डालने से पहले वहाँ पे जीरे का तड़का दीजिए।
अब हम यहाँ पर थोड़ा सा हिला लेते हैं। इसी तरह से हमारे मिसल के लिए करी तैयार हो चुकी है। अब हम करी को एक बाउल में डालकर उस पर आलू का चिवड़ा और मूंगफली के दाने डालकर सर्व कर लेते हैं। इसी तरह से हमारी फलाहारी मिसल तैयार हो चुकी है। ऐसी ही चटपटी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आज हम बनाएँगे मैसूर बोंदा। सबसे पहले हम एक बाउल लेकर उसमें मैदा डालेंगे। अब हम इसमें चावल का आटा डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे, नारियल डालेंगे, स्वादानुसार नमक डालेंगे, खाने का सोडा डालेंगे। अब हम सब मिश्रण को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम इसमें दही डालेंगे। अब हम अच्छे से मिला लेते हैं। अब हम इसमें चौथाई कप पानी डालेंगे। अब हम मिश्रण को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। यहाँ पर हमें बैटर में गुठलियाँ होने नहीं देनी है। यहाँ पर हम मिश्रण को दो मिनट हिलाते रहेंगे ताकि हमारा बूंदा अच्छे से फूल जाए। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और तलने के लिए तेल डालेंगे। हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम मिश्रण का हाथ में गोला बनाकर उसे तेल में डालेंगे। इसी तरह से हम सारे मिश्रण के गोले बनाकर तेल में डालेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमने तेल में गोला डालने के बाद धीरे धीरे फूलने लगा है और गोल शेप लेने लगा है।
यहाँ पर हमें बोंदा को हल्का सुनहरा रंग आने तक तलना है। हमारा बोंदा तैयार हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेते हैं। अब हम एक बोंदा को तोड़ लेते हैं। ये देखिए, अंदर से कितना फ्लफी हुआ है। अब हम बोंदा को नारियल की चटनी के साथ सर्व कर लेते हैं। आप इसे मूंगफली की चटनी के साथ भी खा सकते हैं। ऐसी ही रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आज हम बनाएँगे ब्रेड पिज़्ज़ा पॉकेट। सबसे पहले हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर पैन रखेंगे। अब हम इसमें एक टीस्पून तेल डालेंगे। अब हम इसमें कटी हुई अदरक डालकर थोड़ा सा हिला लेंगे। अब हम गाजर डालेंगे, शिमला मिर्च डालेंगे, मक्के के दाने डालेंगे। दोस्तों, यहाँ पर मैंने मक्के के दाने उबाल कर लिए हैं। अब हम इन सबको अच्छी तरह से हिला लेते हैं। अब हम टमाटर डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम ढक्कन रखकर 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे। हमारी सब्जियाँ पक चुकी है। अब हम ढक्कन निकाल लेते हैं और थोड़ा सा हिला लेते हैं। अब हम मिक्स हर्ब्स डालेंगे, टोमेटो केचप डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे।
हमारा स्टफिंग का मिक्सचर तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम मिश्रण को ठंडा करके इसमें मोज़रेला चीज़ डालेंगे। अब हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं। इसी तरह से हमारी स्टफिंग तैयार हो चुकी है। अब हम एक बाउल में मैदा लेते हैं। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पतला घोल बना लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर घोल बनाने से इसमें गुठलियाँ नहीं होगी। इसी तरह से हमारा घोल बनकर तैयार हो चुका है। अब हम ब्रेड लेकर उसके किनारे काट लेते हैं। अब हम ब्रेड की एक स्लाइस लेकर उसे बेलन की सहायता से बेल लेते हैं। हमें ब्रेड को बेलकर पतला बना लेना है। ये देखिए, हमारा ब्रेड बेलकर तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम सारे ब्रेड बेलकर तैयार कर लेते हैं। अब हम ब्रेड की एक स्लाइस लेकर उस पर हमारा स्टफिंग भर लेते हैं। यहाँ पर हम लगभग एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग भरने के बाद हम ब्रेड के किनारों पर हमारा घोल लगा लेंगे। घोल लगाने से हमारे ब्रेड पॉकेट अच्छी तरह से चिपकेंगे। हमें ब्रेड को ऐसे फोल्ड करते हुए चारों तरफ़ से दबाएँगे, जिससे वो चिपकेंगे। अब हम ब्रेड पॉकेट के ऊपर भी थोड़ा सा घोल लगा लेंगे। ब्रेड के ऊपर घोल लगाने से हमारे ब्रेड पॉकेट ज़्यादा ऑयली नहीं होंगे और ज़्यादा तेल नहीं पिएँगे। इसी तरह से हमारे ब्रेड पॉकेट तलने के लिए तैयार हो चुके हैं।
अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और उसमें तलने के लिए तेल डालेंगे। हमारा तेल गर्म हो चुका है, अब हम इसमें ब्रेड पॉकेट डाल लेते हैं। हमें यहाँ पर ब्रेड पॉकेट को हल्का ब्राउन रंग आने तक तल लेना है। दोस्तों, आप बिना घोल के करना चाहते हैं ब्रेड पॉकेट तो भी कर सकते पर तब ब्रेड ज़्यादा तेल पिएँगे। इसी तरह से हमारे ब्रेड पिज़्ज़ा पॉकेट तलकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेते हैं। अब हम ब्रेड पॉकेट को टोमेटो केचप के साथ सर्व कर लेते हैं। ऐसी ही रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। थे आज हम बनाएँगे आलू के पकोड़े। सबसे पहले हम एक बाउल में बेसन लेंगे। अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालते हैं, चावल का आटा डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, कटी हुई धनिया डालेंगे, बेकिंग सोडा डालेंगे। अब हम इस मिश्रण को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर बेसन का घोल बना लेंगे। यहाँ पर हमें थोड़ा सा गाढ़ा बैटर बनाना है। ये देखिए, हमारा बैटर तैयार हो चुका है। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और तलने के लिए तेल डालेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमने आलू के पतले साइज बनाए हैं। अब हम आलू के एक स्लाइस लेकर उसे बेसन के घोल में डुबोकर तलने के लिए तेल में डालेंगे। इसी तरह से हम सारे आलू को घोल में डुबोकर तलने के लिए डालेंगे।
दोस्तों, ये देखिए हमारे आलू के पकौड़े कितने अच्छी तरह से फूल रहे हैं। हमें आलू के पकौड़े को हल्का सुनहरा रंग आने तक मध्यम आंच पर ही तलना है। अगर हमने धीमी आंच की तो हमारे पकौड़े तेल पी लेंगे और बड़ी आंच की तो हमारे पकौड़े अंदर से अच्छी तरह से पकेंगे नहीं। हमारे पकौड़े तलकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल कर प्लेट में सर्व कर लेते हैं। ऐसी ही रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए।
आज हम बनाएँगे Bombay sandwich with green chutney. सबसे पहले हम मिक्सी जार लेकर उसमें आधा कप धनिया पत्ता डालेंगे, पुदीना डालेंगे, हरी मिर्च तोड़कर डालेंगे, अदरक का टुकड़ा डालेंगे, लहसुन की कलियाँ डालेंगे, जीरा डालेंगे, भुनी हुई चना दाल डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, नींबू का रस डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से बारीक कर लेते हैं। अब हम ढक्कन निकाल कर थोड़ा सा हिला लेते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर फिर से एक बार मिक्सी में चला लेते हैं। अब हम ढक्कन निकाल लेते हैं। ये देखिए, हमारी चटनी तैयार हो चुकी है। अब हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। अब हम सब ब्रेड की स्लाइस पर एक तरफ से बटर लगा लेते हैं। मक्खन लगाने से हमारा ब्रेड अंदर से मॉइस्ट नहीं होगा। अब हम दो ब्रेड पर हरी चटनी लगा लेते हैं। अब हम ब्रेड पर ककड़ी, प्याज, टमाटर और उबले हुए आलू के स्लाइस डाल लेते हैं।
अब हम इस पर चीज़ डाल लेते हैं। अगर आपको चीज़ पसंद नहीं है तो आप नहीं डालेंगे तो भी चलेगा। अब हम चीज़ के ऊपर ब्रेड रख देते हैं। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर पैन रखेंगे और उसमें बटर डालेंगे। यहाँ पर हम बटर पैन पर फैला लेंगे। अब हम इस पर दोनों सैंडविच को रख देंगे। अब हम सैंडविच के ऊपरी भाग पर बटर लगा लेंगे। अब हम सैंडविच को पलट लेते हैं। ये देखिए, हमारा सैंडविच एक तरफ से कितने अच्छे तरह से भून चुका है। इसी तरह से हमें सैंडविच के दूसरे साइड को भी भून लेना है। ये देखिए, हमारा सैंडविच तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। अब हम सैंडविच को काट कर प्लेट में सर्व कर लेते हैं। इसी तरह से हमारी Bombay style sandwich with chutney तैयार हो चुकी है। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए।
आज हम बनाएंगे चटपटे आलू चाट। सबसे पहले हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर पैन रखेंगे। अब हम इसमें तेल डालकर गरम कर लेते हैं। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें आलू डाल लेते हैं। अब हम यहाँ पर आलू को हल्का सुनहरा रंग आने तक शैलो फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर आप चाहे तो आलू को तल भी सकते हैं। यहाँ पर हमें ध्यान देना है कि आलू हमारे ज़्यादा उबाले हुए नहीं होने चाहिए, नहीं तो वो तेल में डालने के बाद टूट जाएंगे। ये देखिए, हमारे आलू को सुनहरा रंग आने लगा है। शैलो फ्राई करने से आलू पर कोटिंग आ जाएगी, इससे हमारे आलू ऊपर से क्रिस्पी हो जाएंगे। अब हम आलू को एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम एक बाउल में आलू लेकर उसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब हम चाट मसाला डालेंगे, भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे।
लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, अनारदाना डालेंगे, इमली की चटनी डालेंगे, हरी चटनी डालेंगे, बारीक कटी हुई धनिया पत्ता डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम बारीक सेव डालेंगे। इसी तरह से हमारे आलू चाट तैयार हो चुके हैं। अब हम चाट को एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। अगर आपके पास बारीक सेव नहीं हो तो आप भुजिया सेव भी डाल सकते हैं। ऐसी ही रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आज हम बनाएँगे मूंग दाल के पकोड़े। सबसे पहले हम मूंग दाल, अदरक, हरी मिर्च, नमक और जीरा को मिक्सर में डालकर पीस लेंगे। हमारा मिश्रण बारीक हो चुका है। अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, धनिया पत्ता डालेंगे, कटा हुआ प्याज डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। दोस्तों, यहाँ पर मैंने छिलके वाली दाल ली थी, इससे पकोड़े का टेस्ट बढ़ जाता है। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उसमें तलने के लिए तेल गरम कर लेंगे। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम पकोड़े का घोल लेकर तेल में तलने के लिए डालेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम पकोड़े तेल में तलने के लिए डालेंगे। इसी तरह से हम सारे पकोड़े डालकर तल लेंगे। यहाँ पर हमें पकोड़े को हल्का सुनहरा रंग आने तक मध्यम आंच पर तलना है। बीच बीच में हम हिलाते हुए इसे तल लेंगे। यहाँ पर हमें ध्यान देना है कि गैस को हमें हाई फ्लेम पर या लो फ्लेम पर नहीं रखना है। गैस हाई फ्लेम पर होने से अंदर से पकौड़े अच्छे से पकेंगे नहीं और लो फ्लेम पर होने पर पकौड़े तेल पी जाएँगे। इसी तरह से हमारे पकौड़े तलकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं।
दोस्तों, कई जगह इस पकौड़े में प्याज डालते, कई जगह नहीं डालते तो आपको जिस तरह से पसंद हो इस तरह से आप बना सकते हो। आप इस पकौड़े को हरी चटनी या मीठी चटनी सॉस के साथ खा सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हम एक पकौड़े को तोड़कर देखेंगे। ये देखिए कितने अच्छी तरह से पक चुका है। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए।
थे आज हम बनाएँगे रेल पलाहारम। रेल पलाहारम तेलंगाना में गणेश चतुर्थी को प्रसाद में बनाया जाता है। सबसे पहले हम मिक्सर का बर्तन लेकर उसमें हरी मिर्च डाल लेते हैं, अदरक डाल लेते हैं, नारियल के टुकड़े डाल लेते हैं। अब हम इन सबको बारीक कर लेते हैं। ये देखिए हमारा मसाला तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और उसमें एक और चौथाई कप पानी डालकर गर्म कर लेते हैं। हमारा पानी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें धीरे धीरे चावल का आटा डाल लेते हैं। अब हम धीमे आंच पर गैस रखकर उसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। यहाँ पर हमें आटे को गूंथना है, इसलिए हम हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं। यहाँ पर हम हल्का सा आटा गर्म हो तब भी हम गूंथना शुरू करेंगे। हमें आटे को अच्छी तरह से एक पाँच मिनट के लिए गूंथ लेना है। हमारा आटा गूंथ कर तैयार हो चुका है। अब हम हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं। अब हम आटे का छोटा सा टुकड़ा लेंगे और उसे मोती के जैसे बना लेंगे। ये देखिए हमारा बॉल बन चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में रख देते हैं। इसी तरह से हम सारे बॉल्स बना लेते हैं। अब हम यहाँ पर एक छलनी लेंगे और उस पर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और उसमें पानी डाल लेते हैं। अब हम इसमें एक स्टैंड रख देते हैं। अब हम छलनी को इसके ऊपर रख देते हैं। अब हम इस पर ढक्कन रखकर पाँच मिनट के लिए गर्म कर लेते हैं। यहाँ पर हमें बॉल्स को भाप पर पकाना है। अब हम ढक्कन निकाल कर उसमें बनाए हुए बॉल्स डाल लेते हैं। आप चाहे तो इसे इडली के कुकर या स्टीमर में भी पका सकते हैं। हमें बॉल्स को अच्छी तरह से सेट कर लेना है। अब हम इस पर ढक्कन रखकर 10 मिनट के लिए पका लेते हैं।
अब हम ढक्कन निकाल लेते हैं। ये देखिए, हमारे बॉल अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब हम इन्हें एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और एक टेबलस्पून तेल डालेंगे। अब हम इसमें राई डालकर तड़कने देंगे। जीरा डालकर तड़कने देंगे। अब हम करी पत्ता डाल लेते हैं। सूखी लाल मिर्च डाल लेते हैं। अब हम इसे थोड़ा सा हिला लेते हैं। अब हम इसमें चना दाल डाल लेते हैं। उड़द दाल डालेंगे। अब हम इन्हें हल्का सा तेल में भून लेंगे ताकि इससे क्रिस्पीनेस आ जाए। अब हम इसमें बारीक किया हुआ मसाला डालकर अच्छे से भून लेंगे। अब हम स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छे से मिला लेते हैं। पकाए हुए बॉल्स डाल लेते हैं। अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। इसी तरह से हमारा रेल पलाहारम तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आज हम बनाएँगे मधुर वड़ा। सबसे पहले हम एक बाउल में मैदा डाल लेते हैं, चावल का आटा डाल लेते हैं, सूजी डाल लेते हैं, घी डाल लेते हैं। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम इसमें हींग डाल लेते हैं, अदरक डाल लेते हैं, कटी हुई हरी मिर्च डाल लेते हैं, स्वादानुसार नमक डाल लेते हैं, कटी हुई करी पत्ता डाल लेते हैं, लाल मिर्च पाउडर डाल लेते हैं, कटा हुआ धनिया पत्ता डाल लेते हैं, कटा हुआ प्याज डाल लेते हैं। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं।
अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर गोला बना लेंगे। यहाँ पर हमें पतला बैटर नहीं बनाना है, इसको आटे के जैसे गूँथ लेना है। ये देखिए, हमारा आटा गूँथ कर तैयार हो चुका है। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और तलने के लिए तेल गरम कर लेंगे। यहाँ पर हम हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि वड़ा बनाते वक्त हमारे हाथों पर चिपके ना। अब हम यहाँ पर छोटी सी लोई तोड़ लेंगे और उसे पहले गोल बना लेंगे। अब हम यहाँ पर दोनों हाथों की मदद से उसे चपटा कर देंगे। ये देखिए, हमारा वड़ा तैयार हो चुका है। इसे हम ज़्यादा पतला या मोटा नहीं रखा है। इसी तरह से हम सारे वड़े बनाकर तलने के लिए डाल लेते हैं। यहाँ पर हमें वड़े को हल्का गोल्डन कलर आने तक मध्यम आंच पर तल लेना है। अगर हम धीमी आंच पर तलेंगे तो वो ज़्यादा तेल पिएगा और बड़ी आंच पर तलेंगे तो अंदर से वो पकेगा नहीं। इसी तरह से हमारा वड़ा तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। इस वड़े को आप नारियल की चटनी के साथ खा सकते हैं। यहाँ पर हम एक वड़े को तोड़ लेते हैं। ये देखिए, अंदर से नरम और बाहर से क्रिस्पी है। ऐसी ही रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आज हम बनाएंगे केले के बॉल्स। सबसे पहले हम एक मिक्सर के बर्तन में केले डाल लेते हैं, इलायची डाल लेते हैं, चीनी डाल लेते हैं। अब हम इन सबको मिक्सर में बारीक कर लेते हैं। ये देखिए, हमारे पेस्ट तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम इसमें दालचीनी की पाउडर डाल लेते हैं, डेसिकेटेड कोकोनट डालकर मिला लेते हैं। दोस्तों, आप डेसिकेटेड कोकोनट की जगह फ्रेश नारियल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें मैदा डालकर अच्छे से मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर चौथाई कप दूध डालकर अच्छे से मिला लेते हैं। दोस्तों, बैटर में आप आपके मिठास के अनुसार चीनी डालें। आखिर में हम इसमें बेकिंग सोडा डालकर मिला लेते हैं। हमारा बैटर तलने के लिए तैयार हो चुका है। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और तलने के लिए तेल गरम कर लेंगे। अब हम यहाँ पर केले का थोड़ा सा बैटर इसे हाथ में ले लेते हैं और तेल में छोड़ देते हैं।
इसी तरह से हम सारे बैटर को तलने के लिए डाल देंगे। ये देखिए, हमारे बॉल्स तेल में कितनी अच्छी तरह से फूले हैं। अब हम इन्हें सुनहरा रंग आने तक तल लेंगे। हमारे बॉल्स तल कर तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम यहाँ पर एक बॉल को तोड़कर देखते हैं। ये देखिए कितने स्पंजी है हमारे बॉल्स। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आज हम बनाएंगे केले के चिप्स। सबसे पहले हम केले को दोनों साइड से काट कर उसके छिलके निकाल लेंगे। हम यहाँ पर चाकू की सहायता से दोनों केले के छिलके निकाल लेंगे। दोस्तों, केले के छिलके निकाल कर स्लाइस करने के बाद उन्हें ज़्यादा देर मत रखिए, नहीं तो वो काले हो जाएंगे। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और तेल गरम कर लेंगे। यहाँ पर हमने चिप्स बनाने के स्लाइसर का इस्तेमाल करके केले के चिप्स बनाए हैं। अगर आपको इस तरह से चिप्स बनाना नहीं आ रहा है तो आप पहले एक प्लेट में चिप्स बनाकर तेल में डाल सकते हैं। हमें यहाँ पर चिप्स को क्रिस्पी होने तक तल लेना है। यहाँ पर हमारे चिप्स तल चुके हैं। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसी तरह से हमारे केले के चिप्स तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। दोस्तों, केले के चिप्स बनाते वक्त आपको ध्यान देना है कि तेल ज़्यादा गर्म ना हो, नहीं तो आपके चिप्स का रंग बदल जाएगा और क्रिस्पी नहीं होंगे। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आज हम बनाएंगे bread cutlet. Bread cutlet बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल में ब्रेड के स्लाइस को बारीक करके लेते हैं। अब हम इसमें तीन उबाल कर कद्दूकस किए हुए आलू डालेंगे, एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, आधा कप कटी हुई शिमला मिर्च डालेंगे, दो टीस्पून स्वीट कॉर्न डालेंगे, दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, बारीक कटी हुई धनिया पत्ता डालेंगे, आधा टीस्पून अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे, चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, चौथाई टीस्पून जीरा पाउडर डालेंगे, चौथाई टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे।
चौथाई टीस्पून गरम मसाला डालेंगे। चौथाई टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। स्वादानुसार नमक डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर बाइंडिंग के लिए दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर डालेंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर हाथों से मिलाते हुए एक साथ कर लेते हैं। ये देखिए, हमारा मिश्रण अच्छी तरह से जुड़ गया है। अब हम यहाँ पर हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं। अब हम यहाँ पर मिश्रण का थोड़ा सा पोर्शन तोड़कर इसे गोल राउंड में कर लेते हैं और दोनों हाथों से चपटा करते हुए उसकी टिक्की बना लेते हैं। ये देखिए, हमारा कटलेट तैयार हो चुका है। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और तलने के लिए तेल गरम कर लेंगे। हमारा तेल गरम हो चुका है, अब हम इसमें कटलेट डाल लेते हैं। हमें कटलेट को सुनहरा रंग आने तक तल लेना है। दोस्तों, यहाँ पर हमें कटलेट को मध्यम आंच पर तलना है। हमारे कटलेट तलकर तैयार हो चुका है, अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। यहाँ पर हम एक कटलेट को तोड़कर देखते हैं, ये देखिए अंदर से कितने अच्छी तरह से पक चुका है। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आज हम बनाएँगे spicy chilli Maggi. Chilli Maggi बनाने के लिए सबसे पहले हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और एक टेबलस्पून तेल डालेंगे। अब हम यहाँ पर दो से तीन कटी हुई लहसुन की कलियाँ डालकर अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम आधा कप कटा हुआ टमाटर डालेंगे। दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम आधा कप कटा हुआ प्याज डालेंगे। चौथाई कप कटी हुई शिमला मिर्च डालेंगे। दो टेबलस्पून स्वीट कॉर्न डालेंगे। अब हम इन सबको हाई फ्लेम पर थोड़ा सा भून लेंगे। अब हम स्वाद अनुसार नमक डाल लेते हैं। आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिला लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पर नमक थोड़ा कम डालें क्योंकि सॉस में और टेस्ट मेकर में भी नमक होता है। अब हम यहाँ पर एक टीस्पून रेड चिली सॉस डालेंगे। आधा टीस्पून टोमेटो केचप डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। टोमेटो केचप डालने से हमें थोड़ा सा खट्टा मीठा टेस्ट मिलेगा। अब हम यहाँ पर दो पैकेट मैगी के लिए दो कप पानी डालेंगे। पानी उबालने के बाद यहाँ पर हम दो पैकेट टेस्ट मेकर डालेंगे। अब हम थोड़ा सा हिला लेते हैं।
अब हम यहाँ पर दो पैकेट मैगी के डाल लेते हैं। यहाँ पर हम मैगी को थोड़ा सा हिला लेते हैं और पाँच मिनट के लिए ढक्कन रखकर पका लेते हैं। हमें मैगी को मध्यम आंच पर पकाना है। अब हम ढक्कन निकाल लेते हैं। ये देखिए, हमारी स्पाइसी चिली मैगी तैयार हो चुकी है। अब हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए।
आज हम बनाएँगे शेगाव की कचौरी। कचौरी बनाने के लिए सबसे पहले हम मिक्सर के बर्तन में चार हरी मिर्च डालेंगे। आधा इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे। पाँच से छः लहसुन की कलियाँ डालेंगे। कटी हुई धनिया पत्ता डालेंगे। अब हम इन सबको पीस लेते हैं। ये देखिए, हमारा मसाला तैयार हो चुका है। अब हम एक बाउल में दो कप मैदा डालेंगे। चौथाई कप गेहूँ का आटा डालेंगे। दो टीस्पून तेल डाल लेते हैं और अच्छे तरह से मिला लेते हैं। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा अच्छे तरह से गूँथ लेते हैं। यहाँ पर हमें आटे को अच्छी तरह से गूँथ लेना है। हमारा आटा गूँथ कर तैयार हो चुका है। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए बाजू में रख देते हैं। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर पैन रखेंगे और एक टेबलस्पून तेल डालेंगे। अब हम आधा टीस्पून राई के दाने डालकर चटकने देते हैं। अब हम यहाँ पर पिसी हुई हरी मिर्च की पेस्ट डाल लेते हैं और अच्छी तरह से भून लेते हैं। अब हम एक टीस्पून सौंफ डाल लेते हैं। चौथाई टीस्पून हींग डाल लेते हैं। चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर डाल लेते हैं। चौथाई टीस्पून आमचूर पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर एक कप हरे मटर की पेस्ट डालकर अच्छी तरह से भून लेते हैं। अब हम स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छी तरह से मिला लेते हैं।
अब हम यहाँ पर चौथाई कप पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। इसी तरह से हमारी कचौरी की स्टफिंग तैयार हो चुकी है। दोस्तों, यहाँ पर हमने एक कप सूखे हरे मटर का इस्तेमाल किया था, फिर उसे भिगोकर उबाल कर उसकी पाउडर बना ली थी। अब हम ढक्कन निकाल लेते हैं। ये देखिए, हमारा आटा सेट हो चुका है। अब हम इसे थोड़ा सा गूँथ लेते हैं। अब हम दोनों हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं। अब हम यहाँ पर छोटी सी लोई तोड़ लेते हैं और उसका पेड़ा बना लेते हैं। इसी तरह से हम सारे आटे के पेड़े बना लेंगे। अब हम यहाँ पर स्टफिंग को भी एक साथ जुड़कर पेड़े के आकार का बना लेते हैं। यहाँ पर हम जितने आटे की लोई बनाई है, उतनी ही हम स्टफिंग भी लेंगे। अब हम यहाँ पर लोई लेकर उसे कटोरे के आकार में बना लेते हैं। अब हम इसमें स्टफिंग डाल लेते हैं और अच्छी तरह से इसे बंद कर लेते हैं। चारों ओर से दबाते हुए हम इसे अच्छी तरह से बंद कर लेंगे। अब हम हाथों से थोड़ा सा चारों ओर से फैला लेंगे और थोड़ा सा बेल लेंगे। इसी तरह से हमारी कचौरी बेलकर तैयार हो चुकी है। दोस्तों, दूसरे कचौरी के हिसाब से इस कचौरी में स्टफिंग ज़्यादा होती है, इसलिए हमने इसे बेल कर लिया है और ये कचौरी ज़्यादा फूली हुई नहीं होती है। यहाँ पर हमने तेल कढ़ाई में गरम कर लिया है, अब हम इसमें कचौरी डाल लेते हैं। यहाँ पर हमें कचौरी को सुनहरा रंग आने तक मध्यम आंच पर तलते रहना है। दोस्तों, शेगांव की कचौरी की स्टफिंग हरी होती है, इसलिए हमने यहाँ पर हरा मसाला इस्तेमाल किया है। इसी तरह से हमारी कचौरी तैयार हो चुकी है, अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हम एक कचौरी तोड़कर देखते हैं, अंदर से वो कितनी भरी हुई है। दोस्तों, ये कचौरी दूसरी कचौरी की तरह ज़्यादा फूली हुई नहीं होती है, पर टेस्ट में बहुत अच्छी होती है। आप इसे एक बार ट्राई कीजिए। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए।
आज हम बनाएँगे बैंगन के पकोड़े। बैंगन के पकोड़े बनाने के लिए यहाँ पर हम एक बड़ा वाला बैंगन लेंगे और उसके छोटे बारीक स्लाइस करके लेंगे। ये देखिए, ऐसे पतले स्लाइस हमें बनाने हैं। अब हम यहाँ पर एक बाउल में एक कप बेसन डालेंगे। एक टेबलस्पून चावल का आटा डालेंगे। चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। स्वादानुसार नमक डालेंगे।
आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। चौथाई टीस्पून आमचूर पाउडर डालेंगे। चुटकी भर हींग डालेंगे। चौथाई टीस्पून अजवाइन डालेंगे। कटी हुई धनिया पत्ता डालेंगे। आधा टीस्पून अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बैटर बना लेते हैं। हमें यहाँ पर थोड़ा सा गाढ़ा बैटर बनाना है। अब हम यहाँ पर तलने के लिए तेल गरम कर लेते हैं। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम एक बैंगन की स्लाइस लेकर उसे घोल में डिप करके तेल में डाल लेते हैं। यहाँ पर हमें पकौड़े को मध्यम आंच पर अच्छी तरह से तल लेना है। ये देखिए हमारे पकौड़े कितने अच्छे तरह से फूल रहे हैं। ये देखिए हमारे पकौड़े दोनों तरफ़ से अच्छी तरह से तल चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। दोस्तों, बैंगन काटने के बाद आप उसे पानी में डालें, नहीं तो वो काले पड़ जाएँगे। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आज हम बनाएँगे नमक पारे। नमक पारे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल में दो कप मैदा लेंगे। अब हम यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। आधा टीस्पून अजवाइन डालेंगे। आधा टीस्पून कलौंजी डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर तीन टीस्पून घी डालेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये देखिए, घी डालने के बाद इस तरह से हमारा आटा हल्का सा जुड़ना चाहिए। अब हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर अच्छी तरह से आटा गूँथ लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमें रोटी के आटे से थोड़ा सा सख्त आटा गूँथ लेना है। हमारा आटा गूँथ कर तैयार हो चुका है। अब हम इसे ढककर 15 से 20 मिनट के लिए भीगने देते हैं। अब हम कपड़ा निकाल कर आटे को थोड़ा सा गूँथ लेते हैं। इसी तरह से हमारा आटा तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पर आटे की एक लोई तोड़कर उसका पेड़ा बना लेते हैं।
इसी तरह से हमारे गोले बनाकर तैयार हो चुके हैं। अब हम यहाँ पर एक लोई लेकर उसे चकले की सहायता से बेल लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हमने रोटी को थोड़ा सा मोटा ही बेला है। यहाँ पर मेरे पास काटने के लिए एक चम्मच है, या आप इसकी जगह चाकू का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर इसे काट लेते हैं। यहाँ पर हमें पट्टी के आकार में इसे काट लेना है। अब हम यहाँ पर डायमंड शेप में काट लेते हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम सारे लोई को बेल कर काट लेंगे। अब हम यहाँ पर एक कढ़ाई में तलने के लिए तेल गरम कर लेते हैं। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम नमक पारे को उठाकर तेल में डाल लेते हैं। हमें यहाँ पर नमक पारे को सुनहरा रंग आने तक मध्यम आंच पर अच्छी तरह से तल लेना है। मध्यम आंच पर नमक पारे तलने से वो अच्छी तरह से पक जाएँगे और क्रिस्पी भी हो जाएँगे। दोस्तों, आप घी की मोयन की जगह बटर या तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये देखिए, हमारे नमक पारे अच्छी तरह से तल चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगे आपको नमक पारे, आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। आज हम बनाएँगे इंस्टेंट चकली। इंस्टेंट चकली बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक कप भुनी हुई दाल लेंगे। अब हम इसे पीसकर आटा बना लेते हैं। अब हम यहाँ पर एक बाउल में तीन कप चावल का आटा लेंगे। एक कप भुने हुए चना दाल का आटा लेंगे। अब हम इन्हें थोड़ा सा मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर दो टीस्पून सफ़ेद तिल डालेंगे। चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। एक टीस्पून अजवाइन को क्रश कर कर डालेंगे। आधा टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे। आधा टीस्पून जीरा डालेंगे। चौथाई टीस्पून हींग डालेंगे। एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर चौथाई कप तेल डालकर अच्छी तरह से मिला लेते हैं। ये देखिए, तेल मिलाने के बाद इस तरह से हमारा आटा जुड़ना चाहिए। दोस्तों, आप तेल की जगह घी या बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा गर्म पानी डालकर अच्छी तरह से आटा गूंथ लेंगे। दोस्तों, चावल के आटे में चिकनाई नहीं होते, इसलिए हमने यहाँ पर गर्म पानी का इस्तेमाल किया है। इसी तरह से हमारा आटा गूंथ कर तैयार हो चुका है। अब हम 20 मिनट के लिए ढककर रख देते हैं।
अब हम ढक्कन निकाल लेते हैं। हमारा आटा चकली बनाने के लिए तैयार है। अब हम यहाँ पर चकली का सांचा लेंगे। अब हम इसमें अंदर से तेल लगा लेंगे ताकि आटा अंदर से चिपके ना। अब हम यहाँ पर आटे की लुई तोड़ लेंगे और उसे सिलेंड्रिकल शेप देंगे ताकि हमें आटे को सांचे में डालने के लिए मदद हो जाए। अब हम यहाँ पर लुई को सांचे में डालकर अच्छी तरह से बंद कर लेते हैं। हमारा सांचा चकली बनाने के लिए तैयार हो चुका है। हमने यहाँ पर चकली बनाने के लिए एल्यूमिनियम फॉइल का इस्तेमाल किया है। अब हम चकली बना लेते हैं। दोस्तों, आप प्लेट में या डिश में भी चकली बना सकते हैं। ये देखिए, हमारी चकली बनाकर तैयार हो चुके हैं। अब हम यहाँ पर चकली तलने के लिए तेल गरम कर लेते हैं। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम एक चकली को उठाकर तेल में डाल लेते हैं। यहाँ पर हम चकली को एल्यूमिनियम फॉइल से उठाकर हाथ में लेंगे और तेल में डालेंगे। दोस्तों, यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि चकली एक साइड से पकने के बाद ही पलटना है। हमें यहाँ पर चकली को हल्का सुनहरा रंग आने तक तल लेना है। ये देखिए, हमारी चकली तैयार हो चुकी है। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। थे। आज हम बनाएँगे केले के पकोड़े। केले के पकोड़े बनाने के लिए यहाँ पर हमने कच्चा केला लिया है। यहाँ पर हमने केले के छिलके निकाल कर इस तरह से स्लाइस बना कर ली है। अब हम यहाँ पर एक बाउल में एक कप बेसन डालेंगे। दो टेबलस्पून चावल का आटा डालेंगे। आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। चुटकी भर हींग डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पकौड़े के लिए पतला घोल बना लेंगे। ये देखिए, हमारा घोल तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पर चौथाई टीस्पून खाने का सोडा डालेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम यहाँ पर कढ़ाई में तलने के लिए तेल गरम कर लेंगे। अब हम यहाँ पर केले के एक स्लाइस लेकर उसे घोल में अच्छी तरह से डिप करके तेल में डालेंगे। इसी तरह से हम सारे केले के स्लाइस को घोल में डिप करके तेल में डाल लेंगे। यहाँ पर हमें पकोड़े को मध्यम आंच पर हिलाते हुए तल लेना है। हमें पकोड़े को हल्का सुनहरा रंग आने तक तल लेना है। इसी तरह से हमारे पकोड़े तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। दोस्तों तो कैसे लगे आपको केले के पकोड़े? आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए।
ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए।
आज हम बनाएँगे शक्कर पारे। शक्कर पारे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए आधा कप गर्म दूध। अब हम यहाँ पर दूध में आधा कप पीसी हुई चीनी डालेंगे। अब हम चीनी को अच्छी तरह से दूध में मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर दूध में आधा कप घी डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। दोस्तों, इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेने से हमें आटा गूंथने में आसानी हो जाएगी। अब हम यहाँ पर एक बाउल में तीन और आधा कप मैदा लेंगे। अब हम यहाँ पर चुटकी भर नमक डालकर अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हम यहाँ पर दूध का थोड़ा थोड़ा मिश्रण डालकर आटे को अच्छी तरह से गूंथ लेते हैं। हमारा आटा गूंथ कर तैयार हो चुका है। अब हम एक घंटे के लिए ढककर रख देते हैं। अब हम ढक्कन निकाल लेते हैं। ये देखिए, हमारा आटा अच्छी तरह से सेट हो चुका है। अब हम थोड़ा सा गूंथ लेते हैं। अब हम यहाँ पर आटे में से थोड़ी सी लोई तोड़कर इसका गोला बना लेते हैं। अब हम यहाँ पर लोई लेकर इसे बेलन की सहायता से बेल लेते हैं। हमें यहाँ पर रोटी को ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, थोड़ा सा मोटा ही रखना है। यहाँ पर हमारी रोटी बेलकर तैयार हो चुके हैं। अब हम यहाँ पर चम्मच की सहायता से काट लेते हैं। आप इसकी जगह चाकू का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर साइड के किनारे निकाल लेते हैं। अब हम यहाँ पर दूसरी साइड से काटते हुए डायमंड की शेप देंगे। अब हम मध्यम आंच पर गैस रखकर उस पर कढ़ाई रखेंगे और तलने के लिए तेल गरम कर लेंगे। ये देखिए, हमने शक्कर पारे को थोड़ा सा मोटा ही रखा है। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम शक्कर पारे को तेल में डाल लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमें शक्कर पारे को मध्यम आंच पर सुनहरा रंग आने तक हिलाते हुए तल लेना है। ये देखिए, यहाँ पर हमारे शक्कर पारों का धीरे धीरे रंग बदलने लगा है। दोस्तों, दूध, चीनी और घी का मिश्रण समान लेने से हमारे शक्कर पारे बिस्किट जैसे बन जाते हैं। इसी तरह से हमारे शक्कर पारे तलकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। दोस्तों तो कैसे लगे आपको शक्कर पारे? आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। ऐसी रेसिपी देखने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए।